नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। सोशल मीडिया पर कल 19 साल के एक लड़के की वीडियो काफी वायरल रही। इस वीडियो को शूट किया ऑथर फिल्म मेकर विनोद कापरी ने। जब वो कहीं जा रहे थे तब रास्ते में 12 बजे के आसपास उन्हें 19 साल का ये लड़का कंधे पे बैग टंगाए सड़क पर दौड़ते हुए दिखा और तब विनोद कापरी को लगा कि शायद इस लड़के को किसी मदद की ज़रूरत होगी, इसीलिए मैं इसे हेल्प कर लेता हूँ, पूछ लेता हूँ कि क्या मैं उसे कहीं ड्रॉप कर सकता हूँ। ऐसे में जब विनोद कापरी ने पूछा कि क्या उसे लिफ्ट चाहिए या वो कार में बैठ जाए तो उसने कहा नहीं, उसे दौड़ कर ही जाना है। ये दौड़ उसकी प्रैक्टिस है क्योंकि आगे चलकर उसे डिफेंस में जाना है और उसी की प्रैक्टिस कर रहा है। जब विनोद कापरी ने कहा कि इस टाइम तुम प्रैक्टिस क्यों कर रहे हो, तो लड़के ने कहा कि दिन भर मेरी जॉब रहती है, वो मैकडी में जॉब करता है, जॉब 12 बजे ख़त्म होती है और वो भागते हुए अपने घर जाता है। इतना ही नहीं, घर जाकर वो अपने और अपने भाई के लिए खाना बनाता है, खाना खाता है, सोता है, अगले दिन सुबह 8 बजे फिर काम पर निकल जाता है। 19 साल के इस लड़के की ये कहानी बेहद दिल को छू गई। सोशल मीडिया पर हर एक शख्स ने इस वीडियो को देखा और शेयर किया। इसी बीच हमारी इंडिया के कई बड़े लोगों ने भी इस वीडियो को देखा। आनंद महिंद्रा को किसी ने रिक्वेस्ट किया कि सर आप इसकी मदद कीजिए, तो आनंद महिंद्रा ने जवाब दिया कि जैसा कि तुमने वीडियो में देखा कि विनोद कापरी जी ने उसे लिफ्ट ऑफर की, उसने लिफ्ट के लिए मना कर दिया, कुछ खाने का ऑफर किया वो मना कर दिया, होटल में ड्रॉप कर दूँ उसके लिए भी मना कर दिया, तो वो आत्मनिर्भर है, वो अपना रास्ता खुद बनाएगा, ये साफ होता है। साथ ही बॉलीवुड के भी कई सेलिब्रिटीज़ ने इस पर रिएक्ट किया है। विकी कौशल ने इस वीडियो को शेयर किया है और इस लड़के के जोश को सलाम किया है। अब लेफ्टिनेंट जनरल सतीश दुआ ने इस लड़के की वीडियो देखी है प्रदीप मेहरा की और उसको मदद ऑफर की है ताकि जल्द ही वो डिफेंस सर्विसेज में दाखिल हो पाए, उसकी ट्रेनिंग की व्यवस्था कर दी है। उन्होंने एक ट्वीट करके कहा कि मैंने कुमाऊं रेजिमेंट के कोलोनल से बात की है, इसको मेरिट के बेसिस पर रिक्रूटमेंट टेस्ट में पास करने में मदद की जाएगी। लेफ्टिनेंट जनरल राणा कलीटा इस लड़के को मदद करेंगे इसकी ट्रेनिंग में ताकि ये रिक्रूटमेंट टेस्ट में पास हो जाए। तो जिस टेस्ट की तैयारी कर रहा था उस टेस्ट में मदद खुद आर्मी के लोग करने के लिए सामने आ चुके हैं। इसके अलावा फिल्म मेकर अतुल कसबेकर ने प्रदीप मेहरा के लिए प्यूमा के स्पोर्ट्स शूज़ भिजवाए और ट्रैक सूट भिजवाए ताकि जब वो रनिंग पर जाए तो इन्हें इस्तेमाल करे। लेकिन कुछ चीज़ें डिसअपॉइंटिंग भी दिखी कि जैसे ही प्रदीप मेहरा की ये वीडियो वायरल हुई वैसे ही मीडिया वाले प्रदीप मेहरा के पीछे पड़ गए। प्रदीप मेहरा को लेकर विनोद कापरी ने ट्वीट किया कि प्रदीप मेहरा के भाई का कॉल आया है, पिछले 2 घंटे से प्रदीप का फ़ोन बंद जा रहा है, कुछ मीडिया वाले घर आए थे और उसे साथ लेकर गए। बाद में पता चला कि एक बड़ा न्यूज़ चैनल है जिसने प्रदीप मेहरा का इंटरव्यू लिया। इतना ही नहीं, ये न्यूज़ चैनल इस हद तक गिर गया कि प्रदीप मेहरा को अपने स्टूडियो में दौड़ा दौड़ा कर उसकी वीडियो बनाई, यानी कि मजाक बना दिया। Social Media पर अब लोग इस वाक्य पर गुस्सा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि प्लीज़ इस बंदे को अपनी ट्रेनिंग पर फोकस करने दो, ये ज़मीन से जुड़ा हुआ है, अपना रास्ता खुद बना रहा है, इसे भटकाओ मत इस तरह से बार बार अपनी टीआरपीज बढ़ाने के लिए। लोगों ने कहा कि प्रदीप मेहरा के पीछे अगर मीडिया लग गई तो वो दिन दूर नहीं जब प्रदीप मेहरा का भी हाल ये लोग बाबा का ढाबा जैसा कर देंगे।